आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग details review करने वाले furniture brand का जिसका नाम है Stanley तो एक mainline category का IPO है जल्द ही market के अंदर यह आपको open होती देखने को मिल जाएगा तो आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग company के business model के बारे में जानेंगे company के financial data को यहाँ पे समझेंगे peer competitor कोन है market के market के अंदर premium कितना चल रहा है यानि आपको इस company के अंदर अगर एक lot का allotment हो जाता है तो उससे आप यहाँ पे कितना पेसा earn कर पाएंगे वीडियो के last में आपको कुछ एसी important बाते बताऊंगा जिनको अगर आप follow करके किसी भी IPO में apply करेंगे तो आपके ज्यादा chances यह वो आई प्यों है जिसकी में बात कर रहा था इस टेंडली लाइफ इस्टेल ठीक है आपको इसके उपर क्लिक कर देना है जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप आज आएंगे के पहले हम लोग इसका जीएंपे प्राइस देख ले थे कि अगर आपको इस आपक प्रॉपे का प्रॉपिट दिखा रहा है पर लौट के अंदर हम लोग वीडियो को करेंगे और पेले हम लोग कमपणी का बिजनस मॉडल समझेंगे उसके बाद में हम लोग बाकी की चीज़ें हाँ पर समझने वाले हैं यहाँ पर देख सकते हम लोग मेंड पेज के ऊपर आचुके वियार लाटकेस शूपर प्रीमियम एंड लगजरी फरनीचर ब्रांड तो फरनीचर तो आपने कई तरह के देखे होंगे बिट जो एक कमपनी यहां पर डील करते प्रोड़क के अंदर जितने भी लगजरी फरनीचर रहेंगे उसके अंदर कमपनी डील करती है यह प्रोड़क नहीं बनाते पर इंडिया के अंदर यह पेली कमपनी जो अभी श्टोक एक्चेंज के उपर लिस्ट होने जा रही अभी तक एसी कोई भी कमपनी श्टोक मार्केट के उपर लिस्ट नहीं है तो यह एक यूनिक बिजनेस मोडल है यहां पे हमको काफी सारी लगजरी सेग्मेंट के अंदर उनके खुद के रीटेल आउट है उनके उपर इनके प्रोड़क जो है सेल होते हैं इनका जो कार कमपनीया रहती है जो लगजरी ब्रांड है उनके साथ भी टाइफ है उनके यह सीट कवर बगएरा भी जो है बनाते हैं अगर हम लोग यहां पर कमपनी का जून 2023 तक का डाटा देखे ऑपरेट 34 कमपनी ऑपरेट बाय को को तरीके का यह बिजनेस मोडल होता है जिसके अंदर यह कवर करें मेट्रो सिटी को जिसके अंदर बेंगलूर चिन्नाई नियो डेली मुंबई हैदराबाद उसके साथ ही इनके 21 बारड है वो सही जगह पर अपना काम करें तो जो मेट्रो सिटी होती ए उनके अंदर जो है कंपनी हम परे काम कर रही है अगर मैं इनके बिजनेस मोडल को आपको सिंगल वर्ड में बताना चाहूं कंपनी यहां पर लगजरी फणीचर बनाती है और उसके अंदर यहां पर कर दीजेगा मैं को सिस करूंगा एक चन्वन डिपलाइ देने की वीडियो अच्छा लगए तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजेगा और चेनल को भी सस्क्राइब कर लीजेगा ताकि किसी भी आई-प्डेट सब से पहले आपको मिल सके अभी दोस्तों हम लोग इस्टे करने वाली है जो इनके पहले से शेयर होलडर है वह अपना हैंपर सेल करेंगे फ्रेशजु रहेगाanting वो 200 क्रोड का रेने वाला थे यहां पेím कोcrates कर सकते ज्यादए ज्यादा गर सकते हूं पर 12 लोट उसेंगे कर सकते हैं अगर retail portions की बात करें तो एक lot के अंदर आपको 40 share मिलेंगे maximum अगर आप अपले ही करेंगे तो 520 share आपको मिलने वाले एक lot के लिए आपको यहां पे 14,707 रुपे पे करने होंगे यहां पे हमको objective of issue के बारे में बताए जाता है यानि company जो भी IPO से पेशा erase करेगी उस पेशा का कहां पे invest करेगी तो इस पेशे की मदद से company new store open करेगी इसके साथ ही हां पे देखे जो company के पहले से store है पे renovations के अंदर पेशा खर्च किया जाएगा यहां पे हमको IPO के important date के बारे में बताए जाता है 20 June से लेके 25 June के बीच IPO open रहने बाला है 26 June को यहां पे आप को allotment मिल जाएगी 27 June को आपका पैसा refund कर दिया जाएगा अगर आपको allotment मिल जाती है तो 27 June के ही आपके demate account के अंदर share transfer कर दिया जाएगे 28 June को यह IPO आपको list होते देखने को मिल जाएगा NSC और BSC दोनों के उपर यहां पे हमको company के financial data के बारे में बताए जाता है 21, 22, 23 और December 2023 तक का हमारे पार data है यहां पे अगर आप revenue देखेंगे तो ठीक तरीके से बढ़ रहा है revenue के साथ यहां पे अगर आप expense देखेंगे यानि खर्चे देखेंगे तो खर्चे भी यहां पे अगातार increase हो रहे है अगर हम लोग 2021 के बात करें profit के अंदर तो company का जो profit था 1.29 करोड का profit था 2022 के अंदर 23.22 करोड का profit था 2023 के अंदर आप company का profit देखेंगे तो 34.98 करोड का profit December 2023 तक यहां पे देखेंगे तो 18.70 का profit है अगर profit के मामले में देखेंगे तो company हाँ पे stable growth कर रही है यह company का financial data है अगर profit के मामले में देखेंगे तो company हाँ ठीक ठाक profit कर रही है यहां पे आपको company के quality factors के बारे में बताया जाता है तो यहां पे आप इसको पढ़ेंगे तो आपको company के visions के बारे में easily चीज़े पता चल जाएगी आप चाहे तो इसको आपके हाँ पढ़ सकते हैं company के official website है हम लोग इसके उपर चलते हैं company किस टाइप के product में हाँ पे deal करती है आगे फिर मैं आपको बताऊंगा आपको apply करना है या आपको जो है avoid करना है पर मैंने वीडियो की starting में ही बता था कि company हाँ पे super luxurious product के अंदर deal करती है पर आपको company की पूरी journey देखने को मिल जाएगे company 1990 में जो है start होई थी यानि 1999 में company start होई थी तो company काफी पूरानी company है इनका Ford के साथ भी tie up है seat cover होता है उसको जो है provide करते है और यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो company पूरानी है तो यह थोड़ा सा आपको trust दे सकती है पूरानी company है तो अभी तक चलते हैं तो futures में भी यह चल सकती है देन अगेन repeat करूंगा company का जो business model है फिल्कुल नया है और market के अंदर अभी तो कोई भी ऐसा brand list नहीं है जिससे आप इसको compare कर पाए तो यह थोड़ा सा ही हाँ पे negative point है अभी मैं आपको कुछ point बता रहा हूँ जिनको आप अपने mind में रखके apply करेंगे तो आपके ज़्यादा chances रहेंगे कि आपको इस IPO से जो है profit देखने को मिल जाए पहला point आता है हमारे GMP को लेकर तो पहले आपको यहाँ पे company का GMP चेक करना है तो यहाँ पे आप देखेंगे इस trendy life style तो आग की डिट में 4000 रुपे का profit चल रहा है पहला point आपको यह चेक करना है दूसरा point आपको यहाँ पे चेक करना subscription status तो आप subscription status के उपर क्लिक करेंगे जो mainline के IPO रहते हैं उनके अंदर ज़्यादा foundations नहीं रहती बट जो SME IPO रहता है उसका 50% अबोग होना चाहिए over subscribe तो यहाँ पे देखेंगे GPA Solars का IPO आया था first day के अंदर ही 60% से ज़्यादा over subscribe हो चुक है तो यहाँ पे पेसा लगाना है जिसकी demand आपको अच्छी देखने को मिले के साथ ही आपको इसका subscription देखना होगा यहाँ पे आ जाएंगे आप और इसको जो है आपको monitors करना है subscription monitors करने के लिए आपको अपनी category के अंदर चेक करना है कि कितने share है आपके लिए यहाँ पे example के लिए आप देखेंगे 10,32,000 सेरे 9,7,50,000 सेर के लिए bidding लग चुके यहाँ करोड़ में अगर competition देखें तो 86 application में से एक को allotment मिलने बाला और दो दिन यहाँ पे बचे होए यहाँ पे देखिए subscription बढ़ते जाता तो आप समझ जाएगा कि उस company के अंदर आपको invest करने के बारे में सोचना चाहिए यहाँ पे ज़्यादा मैं इस company के बारे में discuss नहीं करूँगा क्योंकि company का business model बिल्कुल unique है और यह ऐसे पहली company है जो market के अंदर list होने जा रही है किसी भी company का यहाँ पे track record नहीं है तो जो भी मैंने आपको parameters बत आप उनको follow कर लिजेगा आप easily decide कर पाएंगे आपको apply करना है या आपको जो है इस IPO को avoid करना है तो दोस्तों आशा करता हम यह video vlog को काफी अच्छा लगा होगा